तो साथियों, अगर आप अपने बैंक ऑफ बड़ौदा अकाउंट में डेट ऑफ बर्थ को अपडेट करना चाहते हो तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि आपको कौन सा एक गवर्नमेंट आईडी को लेकर अपनी डेट ऑफ बर्थ को चेंज कर सकते हो, अपडेट कर सकते हो अपने बैंक ऑफ बड़ौदा अकाउंट में। कैसे करना है आज की वीडियो में आपको बताऊंगा, कौन सा फॉर्म फिल करना है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे, कंप्लीट प्रोसेस क्या है। आज की वीडियो में मैं आपको सब कुछ बहुत प्रॉपर तरीके से बताने वाला हूँ। वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, इसलिए मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आपको अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और वीडियो को लाइक कर लेना है, क्योंकि ऐसे ही हेल्पफुल कंटेंट मैं आप सभी के साथ शेयर करता रहता हूँ। चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं।
तो साथियों, अगर आप बैंक ऑफ बड़ौदा अकाउंट की डेट ऑफ बर्थ को चेंज करना चाहते हो तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप कैसे बहुत आसान तरीके से डेट ऑफ बर्थ को अपडेट कर सकते हो, कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे, कंप्लीट प्रोसेस क्या है, कितने समय में हमारे अकाउंट की डेट ऑफ बर्थ चेंज हो जाएगी। आज की वीडियो में मैं आपको प्रॉपर बताने वाला हूँ। वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, इसलिए मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आपको अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और वीडियो को लाइक कर लेना है, क्योंकि ऐसे ही हेल्पफुल कंटेंट मैं आप सभी के साथ शेयर करता रहता हूँ। चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको दिख रहा होगा यहाँ पे क्या, बैंक ऑफ बड़ौदा का फॉर्म। ये फॉर्म आपको कहाँ मिलेगा भाई? ये फॉर्म आपको आपकी बैंक ब्रांच में भी मिल जाएगा और आप चाहो तो इस पर्टिकुलर फॉर्म को अपने गूगल क्रोम ब्राउजर से भी डाउनलोड कर सकते हो। चलिए अब हम इस फॉर्म को फिल करते हैं। फिल करते हैं इस फॉर्म को बहुत प्रॉपर तरीके से। फिल करने से पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आपको अपने चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना है फ्रेंड, क्योंकि आप लोग चुपके से वीडियो देख लेते हो और अपने चैनल को सपोर्ट नहीं कर रहे हो। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर लीजिए, फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई पैसा नहीं लगता है। तो चलिए हम लोग फिल करते हैं। यहाँ पे आपको अकाउंट नंबर फिल कर देना है भाई। अकाउंट नंबर आपकी पासबुक में दिया गया होगा, वही same to same account number आपको यहाँ पे फिल कर देना है। Name of the base branch, जहाँ पे आपका खाता खुला हुआ है, जिस जगह खाता खुला हुआ है उस ब्रांच का नेम आपकी पासबुक में दिया गया होगा, वही नेम आपको यहाँ पे प्रॉपर तरीके से मेंशन कर देना है। कस्टमर नेम, आपका क्या नाम है वो नाम आपकी पासबुक में दिया गया होगा, वही नाम आपको सिंपल यहाँ पे अपडेट कर देना है। मोबाइल नंबर आपका अकाउंट में जो लगा हुआ है वही मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे लिखना है। टेलीफोन नंबर इस्तेमाल करते हो, लैंडलाइन नंबर अगर लगा हुआ है तो आप यहाँ में लिख दीजिए, नहीं लगा है तो कोई दिक्कत नहीं, आप उसको खाली छोड़ सकते हो। ईमेल आईडी, सीधी सी बात है, हंड्रेड परसेंट ईमेल आईडी का इस्तेमाल हर कोई करता है आज के ज़माने में। मेल आईडी आपके मोबाइल फ़ोन में लगी होगी, क्योंकि बगैर मेल आईडी के मोबाइल फ़ोन आजकल चलता ही नहीं है। तो यहाँ पे आपको मेल आईडी लिख लेनी है, जो भी आप मेल आईडी का इस्तेमाल करते हो प्रेजेंट में। एड्रेस अगर आपका सही है, अगर आपको कोई अपडेशन नहीं करना है तो कोई दिक्कत नहीं, आप चाहो तो यहाँ पे फिल कर लीजिए और आप चाहो तो ना भी करो तो भी चल जाएगा। नीचे की ओर आएंगे, यहाँ पे लिखा हुआ है क्या, सिग्नेचर। देखिए जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पोर्शन है, सिग्नेचर आपको यहाँ पे प्रॉपर तरीके से फिल करना है। सिग्नेचर आप वही करिएगा जो कि आपके खाते में लगे हुए हैं। बहुत से भाई बंधु हमारे मिस्टेक कर देते हैं सिग्नेचर में, क्यों? वो जल्दबाजी में कुछ भी सिग्नेचर कर देते हैं, फिर कहते हैं कि भाई मेरा फॉर्म रिजेक्ट हो गया, मेरा काम नहीं हुआ, आप गलत वीडियो बनाते हो। तो ऐसा नहीं है दोस्तों, आपको सिग्नेचर वही करने हैं जो कि आपके खाते में लगे हुए हैं। अगर आपको नहीं पता कि सिग्नेचर क्या है, मेरे कौन से सिग्नेचर लगे हुए हैं, तो उसका भी एक सॉल्यूशन है। आपको आधार कार्ड लेकर अपने बैंक एम्प्लॉय के पास जाना है और कहना है सर मेरे सिग्नेचर वेरीफाई कर दीजिए, मैं अपने सिग्नेचर भूल चुका हूँ, तो आपके सिग्नेचर वेरीफाई हो जाएंगे। तो यहाँ पे अब आपको फिर दोबारा सही सिग्नेचर आपको करने हैं।
चलिए अब आते हैं डेट ऑफ बर्थ पर। डेट ऑफ बर्थ क्या है भाई आपकी, अपडेट करना है आपको डेट ऑफ बर्थ। क्या करना है, डेट ऑफ बर्थ। अब देखिए यहाँ बहुत से लोग मिस्टेक पता क्या कर देते हैं, उनको डेट ऑफ बर्थ चेंज करने का सही प्रोसेस नहीं मालूम होता है। वो क्या करते हैं, डेट ऑफ बर्थ लिख देंगे और तुरंत एम्प्लॉय को दे देंगे, वो कहेंगे सर मेरा अपडेट कर दीजिए। क्यों करेगा भाई वो, क्या सबूत है कि ये आपकी डेट ऑफ बर्थ बिल्कुल सही है, कैसे मान ले बैंक। तो आपको डेट ऑफ बर्थ चेंज करने के लिए कोई भी एक गवर्नमेंट आईडी लगानी पड़ेगी, जैसे आपका आधार कार्ड हो गया, ड्राइविंग लाइसेंस हो गया, वोटर आईडी हो गया, जहाँ पर भी गवर्नमेंट आईडी में आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो आप यहाँ पे उसकी फ़ोटोकॉपी आपको लगानी पड़ेगी इसके साथ। और वो जो अपडेशन में जो उस गवर्नमेंट आईडी पर डेट ऑफ बर्थ लिखी हुई है वही डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पे लिखनी पड़ेगी, तब जाके आपकी डेट ऑफ बर्थ ये अपडेट होती है। तो आपको समझ में आ गया साथियों, आपको यहाँ पर प्रॉपर तरीके से वही डेट ऑफ बर्थ लिखना है जो कि किसी गवर्नमेंट आईडी के बेसिस पर आपकी चेंज आप करवाओगे। तो यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ आपको लिख देना है। और अगर आप कोई और अपडेशन कराना चाहते हो तो आप वो भी यहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हो। अगर कोई और नहीं कराना तो कोई दिक्कत नहीं, आप इसको खाली छोड़ सकते हो। थोड़ा नीचे आएंगे, यहाँ पे लिखा हुआ है क्या, फॉर ऑफिस यूज़ ओनली। तो ऑफिस पर्पज़ से आपको क्या करना है, कुछ फिल नहीं करना है, ये पूरा का पूरा बैंक एम्प्लॉय के काम का है, आपके काम का नहीं है। अब बात करते हैं भाई डॉक्यूमेंट की, डॉक्यूमेंट कौन कौन से लगेंगे। तो डॉक्यूमेंट में आप जिस भी गवर्नमेंट आईडी के बेसिस पर अपनी डेट ऑफ बर्थ को चेंज कराना चाहते हो उसकी फ़ोटोकॉपी ले लेनी है। एक आधार कार्ड की फ़ोटोकॉपी ले लीजिए, आधार कार्ड के बेसिस पर करा रहे हो तो आधार कार्ड की फ़ोटोकॉपी ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। अगर नहीं करा रहे हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आधार कार्ड नहीं है तो आप जिस भी गवर्नमेंट आईडी के बेसिस पर अपनी डेट ऑफ बर्थ चेंज करा रहे हो वही ले लेना है आपको। केवल एक पासबुक की फ़ोटोकॉपी ले लीजिए और इस फॉर्म के साथ अटैच करके आपको आपके बैंक एम्प्लॉय को दे देना हो, कहना सर मेरी डेट ऑफ बर्थ चेंज कर दीजिए। चौबीस घंटे के अंदर अंदर आपकी डेट ऑफ बर्थ अपडेट हो जाएगी। तो मैं ऐसा करता हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही हेल्पफुल कंटेंट मैं आप सभी के साथ शेयर करता रहता हूँ। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। Thank you so much.